नमस्कार दोस्तों, auto tech vidya guru YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं दोस्तों इंजन से संबंधित टॉप टेन प्रश्नों को, जो कि कंपटीशन एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप लोग अच्छे से तैयारी करते रहिए। मैं वादा करता हूं दोस्तों कि अगर आप लोग अच्छे से तैयारी करेंगे तो 95% टेक्निकल प्रश्न यहीं से आने हैं। आप लोग अभी से नोट्स बनाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते ही हैं कि कंपटीशन दिनों दिन बढ़ रहा है। अब आइए दोस्तों इंजन से संबंधित टॉप टेन प्रश्नों को देखते हैं। तो पहला प्रश्न है दोस्तों, कंप्रेशन स्ट्रोक के समय जब शुद्ध हवा कंबशन चैम्बर के अंदर पूरी तरह कंप्रेस हो जाता है तब उस घटना को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों कंप्रेशन प्रेशर बोलते हैं। ठीक है, दूसरा प्रश्न है दोस्तों, मैकेनिकल पावर को किससे मापा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा हार्स पावर से मापा जाता है। और एक एचपी बराबर होता है दोस्तों फुट पाउंड पाउंड अपान तैंतीस हज़ार प्रति मिनट। ये फार्मूला को आप लोग ध्यान में रखेंगे, कभी-कभी इससे भी प्रश्न बन जाता है। अब आइए देखते हैं तीसरा प्रश्न, एक हार्स पावर की वैल्यू कितनी होती है? तो एक हार्स पावर की वैल्यू होती है दोस्तों तैंतीस हज़ार फुट पाउंड प्रति मिनट। दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और उसके बगल में बेल आइकन बटन को प्रेस करिएगा ताकि हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और जिन विद्यार्थियों को जीके, जीएस एवं टेक्निकल चैप्टर से, से संबंधित प्रश्नों को पढ़ना है तो आप लोग टेलीग्राम चैनल के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं। मैं वहां पर जीके, जीएस एवं टेक्निकल से संबंधित प्रश्नों को अपलोड करते रहता हूं। ये पढ़ाई के साथ-साथ आप लोगों को मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस की भी तैयारी करनी होगी, तभी आप लोग कोई भी एग्ज़ाम पेपर फाइट कर सकते हैं। और मेहनत करिए, मन से मेहनत करिए। मैं अपने टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, आप लोग उस लिंक का उपयोग करके हमसे जुड़ सकते हैं। अब आइए देखते हैं चौथा प्रश्न, जो पावर इंजन सिलेंडर के अंदर तैयार होता है उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों इंडिकेटेड हार्स पावर, और शॉर्ट नेम है आईएचपी, और इसका पूरा नाम है इंडिकेटेड हार्स पावर।
तो जो पावर इंजन सिलेंडर के अंदर तैयार होता है उसे क्या कहते हैं? इंडिकेटेड हार्स पावर यानी कि आईएचपी। पांचवा प्रश्न है, इंडिकेटेड हार्स पावर को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑसिलोस्कोप। और आईएचपी बराबर सूत्र होता है प्लैंक बटे तैतीस हजार। इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, आने वाले एग्जामों में पूछा जा सकता है। छठवां प्रश्न है, जो पावर फ्लाई व्हील में स्टोर या संचित रहता है उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों बीएचपी यानी कि ब्रेक हार्स पावर। और बीएचपी का फार्मूला होता है दोस्तों I H P minus F H P. ये फार्मूला को भी आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि दोस्तों ये प्रश्न एक बार ncl में पूछा जा चुका है। सातवां प्रश्न है, ब्रेक हार्स पावर को मापने की इकाई या यूनिट क्या है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों, इसको मापने का इकाई या यूनिट है फुट पाउंड। आठवां प्रश्न है, ब्रेक हार्स पावर को मापने का उपकरण क्या है? देखिए यहाँ पर पूछा है ब्रेक हार्स पावर को मापने का यूनिट या इकाई, और यहाँ पर पूछ रहा है दोस्तों ब्रेक हार्स पावर को मापने का उपकरण, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर होगा डायनमोमीटर। नौवां प्रश्न है दोस्तों, इंडिकेटेड हार्स पावर का कुछ भाग इंजन के अन्य भाग को चलाने में खर्च हो जाता है, उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों फ्रिक्शन लॉसेज। इसका सही आंसर होगा फ्रिक्शन लॉसेज। तो आज का टॉपिक यहीं समाप्त होता है। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।